So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Indian Market में कल क्या हो सकता है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो आज US Market Dow Jones में हमें एक गिरावट नज़र आई है। Dow Jones आज हमें गिरता हुआ नज़र आया है, टूटता हुआ नज़र आया है। तो गाइस इसका काफ़ी बुरा इम्पैक्ट कल Indian Market में पड़ सकता है, क्योंकि Indian Market ऑलरेडी काफ़ी हद तक गिर चुका है और कल भी कुछ ऐसी ही सिचुएशन क्रिएट होती हुई नज़र आ सकती है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो बैंक निफ्टी बिल्कुल ऐसी सिचुएशन आ गई है कि Crash हो सकता है। 1500 पॉइंट नीचे जाने की पूरी पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर नज़र आई है। तो गाइस काफ़ी कुछ बातें होंगी यहाँ पर बैंक्स, यहाँ पर बैंक निफ्टी को लेकर, तो वीडियो को एंड तक देखो और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो गाइस यहाँ पर अगर बात करें US Market गिरता हुआ नजर आया है। Dow Jones की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी हद तक ये गिर चुका है गाइस, चार सौ उनसठ पॉइंट यहाँ पर डाउन गया है Dow Jones. और वही बात की जाए एस एंड पी 500 तो 67 पॉइंट डाउन गया है और नैस्डैक की अगर बात की जाए तो 253 पॉइंट डाउन जाता हुआ आज हमें नज़र आया है। तो गाइस यहाँ पर बिल्कुल US Market का इम्पैक्ट Indian Market पे पड़ता है, बिल्कुल एक बड़ा फॉल देखने को हमें मिला है। तो कल Indian Market में भी ये फॉल हमें देखने को मिल सकता है। अब बात करें बैंक निफ्टी की तो बैंक निफ्टी में आप देख सकते हो एक fall and inverted fall and and flag pattern बन रहा है, फ्लैग एंड फॉल। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो एक फॉल क्रिएट हो रहा है, एक फ्लैग है, तो इसे हम inverted pole and flag pattern कहते हैं। यहाँ पर स्टॉक में अगर देखा जाए तो एक सपोर्ट है, फिर रेजिस्टेंस है, फिर सपोर्ट, फिर रेजिस्टेंस, तो फिर सपोर्ट, तो अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में चल रहा है। तो गाइस यहाँ पर कल बिल्कुल ऐसी सिचुएशन आ सकती है कि स्टॉक में एक ह्यूज गैप डाउन हो। आज भी हमें एक बड़ा गैप डाउन देखने को मिला है ऑलरेडी, ये छः सौ अट्ठासी पॉइंट बैंक निफ्टी में गिरावट आज नजर आई। तो बात की जाए तो कल के दिन अगर गैप डाउन हुआ, कल इस पॉइंट के नीचे अगर ब्रेकडाउन आ जाता है, गैप डाउन हो जाता है, इस पर्टिकुलर लेवल को अगर ये ब्रेकडाउन दे देता है, या फिर मान लीजिए इस पर्टिकुलर लेवल तक ओपन होता है, तो आपको बाइंग की ओर तभी जाना है जब ये सस्टेन करे इस लेवल पे। इस लेवल पे जब तक ये सस्टेन नहीं करता आपको बाइंग की ओर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि सस्टेन करके एक तगड़ा फॉल बता सकता है, सबसे तगड़ा फॉल हमें देखने को मिल सकता है। हालांकि यहाँ पर गैप डाउन तो बिल्कुल होगा ही होगा, 100 पॉइंट यहाँ पर गैप डाउन हो सकता है, फिर उसके बाद सस्टेन हो सकता है, फिर एक तगड़ा फॉल हमें देखने को मिल सकता है। सो तो सौ दो सौ 100 से 200 पॉइंट यहाँ पर नीचे जाता हुआ हमें नजर आने वाला है। और उसके बाद आ, हम क्यों बोल रहे हैं कि यहाँ पर 1500 पॉइंट ये नीचे की ओर जा सकता है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो अड़तीस हज़ार तीन सौ इकतीस तक ये ऑलरेडी अभी ट्रेड कर रहा है इस लेवल पे। और उसके बाद अगर देखें तो यहाँ पर एक गैप अप हुआ था। गैप अप होने के बाद स्टॉक में काफ़ी हद तक हमें रैली हम देखने को मिली थी। और गाइस वही अगर देखें तो आज भी इसने गैप को फिल किया है, इस गैप को इसने फिल किया है। तो क्या यहाँ पर अगर देखें तो इस गैप को फिल करने के बाद साइडवेज ये कंसोलिडेट करने लग गया। तो बैंक निफ्टी या फिर किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक का नेचर ही होता है, मार्केट का नेचर ही होता है कि अगर गैप अप्स होते हैं तो उन गैप को फिल करता है। यहाँ पर अगर वो गैप डाउन हो या फिर गैप अप, उसे वो फील करेगा फिर ही आगे बढ़ता है। तो गाइस यहाँ पर एक फॉल इसीलिए हमें देखने को मिल सकता है और बिल्कुल एक बड़ा फॉल आने वाला है गाइस। तो यहाँ पर एक इन्वेस्टमेंट के लिए आपको एक अपॉर्चुनिटी भी यहाँ पर मिलने वाली है। और तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें तो एक फॉल अगर आएगा तो काफ़ी हद तक आपका पैसा बनने वाला है, एक अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है इस पर्टिकुलर लेवल पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो गाइस यहाँ पर देखना होगा कि ये फॉल हमें कल देखने को मिलता है या फिर आने वाले टाइम में। तो गाइस आने वाले टाइम बिल्कुल छत्तीस हज़ार आठ सौ का जब तक लेवल अचीव नहीं हो जाता तब तक बैंक निफ्टी में गिरावट आती रहेंगी। तो गाइस वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा, उससे पहले और लेवल हम जान लेते हैं। यहाँ पर जो मैंने लेवल बताए थे, यहाँ पर अगर मैं एक पॉइंट बताऊँ तो इस पॉइंट पे अगर आप देखोगे तो एक गैप डाउन आपको नज़र आएगा, एक गैप डाउन नज़र आ रहा है तो यहाँ से एक फॉल क्लियरली आपको देखने को मिलेगा। तो ये पॉइंट भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर टाटा कंज्यूमर में कल के दिन तेज़ी देखने को हमें मिल सकती है, तो कल आपको थोड़ा रेडी रहना होगा। तो कल टाटा कंज्यूमर को अपनी वॉच लिस्ट में रख लेना क्योंकि इसमें तेज़ी आ सकती है। तो गाइस वीडियो अगर अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.